नमस्कार दोस्तों, सौगित करता हूँ हमारे चैनल टब 20 हिंदी में क्या आप जानते हैं दुनिया में एक ऐसा फेर्ड मौजूद है जो लोगों को मार डालता है आपकी बॉडी में जो आत्मा है उसका वजन कितना होगा एक ऐसा देश जिसके पास आर्मी नहीं है फिर भी उस देश पर कबजा कर पाना लग भग ना मुम्किन है क्या आपने कभी ये सोचा है कि आपकी आँखों को ठंड क्यों नहीं लग जानेंगे इस वीडियो में 20 ऐसे ही रैंडम फैक्ट्स वीडियो को एंड तक जरूर देखें नमबर वन दोस्तों इनसान हो या फिर कोई जानवर हर किसी को जीवित रहने के लिए सांस लेना बहुत जरूरी है क्या आपको बता है एक वर्ष में एक इनसान और सतन पचास लाग बार सांस लेता है नमबर टू अगर आप डैनिंग करनें के शौकीन है तो आपको प्रते दिन ट्राफिक सिग्नल के नियमों का पालन जरूर करना पड़ता होगा क्या आपको पता है और सतन इंसान अपनी पूरी जिन्दगी के दो हफ़ते ट्राफिक सिग्नल के गरीव होने के इंदिजार में व्यतीट करता है नमबर टू दोस्तो चीक आना एक करतिक प्रिया है और चीक आना स्वर्ष जीवन के लिए बहुत जरूरी है दरशल जब कोई बाहरी सत्र जैसे कि प्रदूशा हमारी सरीव में प्रिवेश कर रहा होता है तो हमें चीक आ जाती है क्या आपको पता है आखे खोल कर चीक ना लगभग ना मुमकिन है यहां दोस्तो कोई भी इंसान आख खोल कर नहीं चीक सकता आप जब भी चीकते हैं तो आपकी आख बंद हो जाती है नमबर फूर आपको यह जान कर हैरानी होगी कि धरती पर मौझूद सभी चीटियों का कुल वजन इंसानों के कुल वजन के बराबर है नमबर फाइफ दोस्तों आप लोग ये जानते होंगे कि हर इंसान के फिंगर पिंट अलग अलग होती है क्या आपको ये पता है ओल्यों के निशान की तरह जबान की निशान भी हर इंसान के अलग अलग होती है अगर ये fact आपको पहले से पता है तो नीचे comment में ज़रूर बताईएगा 6. हम आपसे कहें कि एक बंध घडी भी दिन में दो बार सही समय बताती है क्या आप यकिन करेंगी लेकिन यह सच है एक बंध घडी भी दिन में दो बार सही समय बताती है यह डिपन करता है कि आपकी घडी कितने बजे रुकी हुई है 7. दोस्तो इस fact पर आपको यकिन कर पानग लगभग नामुम्किन है लेकिन यह 100% सच भी है यह आपको पता है सौथ अफरीका में एक पेल इतना खतरनात है कि अगर कोई उस पेल के पास जाता है तो पेल उसे जकड लेता है और तब तक नहीं छोड़ता जब तक वह व्यक्ति मर नहीं जाता यह पेल कोबरा ट्री के नाम से जाना जाता है 8. दोस्तो एक नॉर्मल इंसान का वजन 60-80 किलो तक होता है क्या आपको पता है इंसान के अंदर जो आत्मा मौजूद होती है उसका वजन कितना होता है दोस्तो जो इंसान के अंदर मौजूद होती है आत्मा उसका वजन 21 गराम होता है एक वैग्यानिक ने म्रत्यू के तुरंट बाद मानो शरील को तॉल कर पता लगाया कि इनसान के अंदर जो आत्मा मौजूद होती है उसका वजन 21 ग्राम होता है दुनिया में 75% लोग ऐसे हैं जो नॉन्वेज खाते हैं अगर एक दिन भी उनको मास मचली ना मिले तो समझेए कि उनका जीना मुश्किल हो जाएगा क्या आपको पता है लगातार मीट खाने वाला आदमी अपनी लाइफ में 7000 जानवर खा जाता है दोस्तों स्मोकी करना हेल्थ के लिए कितना नुकसान दायाक है ये हम सब जानते हैं लेकिन ये बात बहुत कम लोग जानते हूंगे कि एक सिगरट पीने से इनसान की लाइफ के लगभग 11 मिलेट कम हो जाते हैं गूगल पर गूगल को उल्टा सर्च करने पर मतलब कि ELGOOG सर्च करने पर आपके सामने जो वेबसाइट खुल कर आएगी उसमें आपको सब कुछ उल्टा नजर आएगा जकीन नहों तो आप एक बार ट्राइ करके देख लो आप जानकर हैरान हो जाएंगे कि आइसलैंड एक ऐसा देश है जिसके पास 1869 से कोई भी आर्मी नहीं है लेकिन फिर भी ये देश काफी ताकतवर है उसकी वज़ा है आइसलैंड नाटो संगठन का एक सदस्ति है जिसने यूएस के साथ अपनी सुरच्छा का एग्रिमेंट किया हुआ है इस वज़ा से वो काफी ताकतवर है नमबर थर्टीन दोस्तों कि आपको पता है हमारी प्रिथिवी और सूरे की दूरी 15 करोड किलो मीटर है सूरे हमारे सौरे मंडल का सबसे बड़ा पिंड है जिसका व्योवसाच 13,90,000 किलो मीटर है जो प्रिथिवी से लगभग 109 बुना बड़ा है नमबर फॉर्टीन दोस्तिन नाइन मीटर की उचाई वाले टाइटैनिक को अगर सीधा खड़ा कर दिया जाए तो वो अपनी समय की हर इमारत से उचा होगा नमबर फिटीन शहर्ट एक ऐसा पधार थे जो कि हजारों साल तक खराब नहीं होता इजिप्ट के प्रामंडों में पैरोबाश्य की कब्र में पाया गया शहर्ट जब दैग्याई को दोरग चखा गया तो हजारों साल बाद भी वो स्वाधिश्ट था नमबर सिक्स्टीन ग्रीन लैंड में पाई जाने वाली शार्क मचलिया हमारी दुनिया के सबसे पुरानी जीवों में से एक है एक्सपर्ट के मताबिक 5 साल पहले पकली गई एक ग्रीन लैंड शार्क का कार्बन डेटिंग से पदद लगा कि वो लगबाद 392 साल पुरानी है बाद में एक रिसर्च के दौरान पता चला कि ये मचलियों की उम्रत 500 साल तक होती है नमबर सेवेंटीन दोस्तों कि आपको पता है जैली फिश दुनिया की एक लौती ऐसी जीवे जो कभी मरती नहीं अगर इसे दो हिस्से में काट भी दिया जाएगा तो भी ये मरेंगे नहीं बलकि दो अलग अलग जैली फिश बन जाएंगी नमबर इटीन दोस्तों ठन के मौसमें जब आप बोलते हैं कि हातों में ठन लग रही है पैरों में ठन लग रही है क्या आपने कभी ये नोटिस किया कि आपकी आँकों को क्यों नहीं ठन लग रही है क्यूंकि आपके और हमारी आखों में टंप्रेचर रिसेप्टर सेल्स नहीं होते जिसके वज़ा से आखों में ठंड नहीं लगती है दोस्तो ये बहुत चौका देने वाला फैक्ट है क्या आपको पता है 2011 में पाकिस्तान ने एक बंदर को सिर्फ इसलिए ग्रफतार कर लिया क्यूंकि वो बॉर्डर पार करके इंडिया की तरफ जा रहा था दोस्तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो नीचे कमेंट और लाइक करना ना भूलिएगा दोस्तो आज के लिए बस इतना ही आशा करते हैं आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा तो फिर मिलेंगे अगली इंटरस्टिंग वीडियो में अगर आप ऐसे ही और वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बिल आइकन को ज़िए दबाएं तब तक के लिए शुकरिया करते हैं लोगों करते हैं तो हमारा चैनल से वीडियो देखना चैनल